नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि हिस्ताप्रो 20MG टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, हिस्ताप्रो 20MG टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और हिस्ताप्रो टैबलेट की वज़से क्या इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि हिस्ताप्रो टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, हिस्ताप्रो एक ब्रैंड नेम है, हिस्ताप्रो टैबलेट के अंदर सौल्ट कंपोजिशन बिलस्टाइन 20MG होता है, हिस्ताप्रो टैबल इस्ताप्रो टैबलेट का उप्योग सर्दी जुखाम, नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है, सर्दी जुखाम, एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आखों से पानी आना, आक, नाक या गले में खुजरी होना, छ पर खुजली होने पर भी इस्ताप्रो टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है, ग्हाम, नजला की कि बहना, आक, या किसी अन्यतम जहरीले जानवर के काचने की वजह से कुई तवचा पर रैशेस, सुजन और खुजली को ठीक करने के लिए भी डॉक्तर हिस्ताप्रो टैबल को लेने की सला दे सकता है. Side Effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Histah Pro Tablet की वज़ज़से कोई Side Effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में Histah Pro Tablet की वज़ज़से कुछ सामान्य Side Effects हो सकते हैं जैसे मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर में ठकान वर सुस्ती होना, नीन अधिक आना, नाक से खून आना, पेट में दर्ध होना, चक्कर आना और उल्ती आने का मन होना आधी साइड इफेक्स हिस्टाप्रो टैबलेट की वज़र से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की हिस्टाप्रो टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है, हिस्टाप्रो टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, हिस्टाप्रो टैबलेट को खाना खाने से एक घंते पहले लेना या खाना खाने के दो घंटे बाद लेना चाहिए। आम तोर पर डॉक्तर बारह साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को हिस्टाप्रो 20-MG टैबलेट को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। हिस्टाप्रो टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको हिस्टाप्रो टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अ कम उम्र के बच्चों के लिए हिस्टाप्रो टैबलेट का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है। इसलिए 12 साल से कम उम्र के बच्चों को हिस्टाप्रो टैबलेट को नहीं देना चाहिए। हिस्टाप्रो टैबलेट के साथ आपको शराप का सेवन नहीं करना चाहिए। वैस व्यक्तियों को ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशक्ता होती हैं। हिस्टाप्रो टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को कोई नुक्सान नहीं पहुचाती हैं। लेकिन केवल ज्यादा जरुरत पढ़ने पर ही डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को हिस्ताप्रो टैबलेट को लेने की सलाह देते हैं इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को डॉक्टर की सलाह के बिना हिस्ताप्रो टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका हिस्ताप्रो टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं